एक बहुत ही मौजू प्रश्न आपने पूछा है, मैं इसको ऐसे कहूँगा, क्योंकि पहले जब मैं लोगों से बात करता था और कहता था कि हम भारत जोड़ो यात्रा में जा रहे हैं, तो राहुल जी तो हमारे नेता हैं, हमारे दोस्तों को भी ये भरोसा नहीं होता था कि हम लोग 25 किलोमीटर रोज पैदल चलेंगे। यहां से शुरू हुई है ये, ये पूरा कॉन्वर्सेशन जो आप सवाल पूछ रहे हैं। और राहुल जी को लेकर के तो पता नहीं क्या क्या कहा गया है, क्या क्या कहा गया है। एक पत्रकार ने हमको कहा कि इस यात्रा से राहुल जी की छवि सुधरेगी। हमने कहा कि आप गलत तरीके से बात को रख रहे हैं। राहुल जी की छवि सुधरेगी नहीं, राहुल जी की जो एक्चुअल रियलिटी है ना, उनकी जो वास्तविकता है, वो देश को आगे दिखेगा। वैसे ही जैसे कहते हैं ना कि हाँ, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती है। व्हाट्सएप पे जो मैसेज आया है या टीवी डिबेटों में जो खड़ा करने का एक, एक जो है चरित्र और एक छवि खड़ा करने की जो कोशिश की गई है, उसको जनता अपने आंखों से देख करके समाप्त कर लेगी। अब उसके पास उसका फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन होगा जो उसने अपनी आंखों से देखा है। क्योंकि इस यात्रा के दौरान जितनी भी बातें राहुल जी को लेकर के बोली जाती थी, सीरियस नहीं है, विदेश चले जाएंगे, पैदल नहीं चलेंगे, छुट्टी मनाने चले जाएंगे, छुट्टी होगी तो दिल्ली आ जाएंगे, अरे कैसी बातें करते हो, कंटेनर में थोड़ी रहेंगे, कैसी बातें करते हो, 25 किलोमीटर पैदल थोड़ी चलेंगे, ये सारी चीजें समाप्त हो गई हैं। और हम कहते हैं कि उनकी छवि बिगाड़ने के लिए करोड़ों रुपया खर्च करना पड़ा, उनकी जो वास्तविकता है ना, उसके लिए सिर्फ उनको रोड पे निकल करके पैदल चलना पड़ा। कितना फर्क है। बस आपको जनता के बीच में आप गए और आपको लेकर के जितनी कोशिशें थी उस सब पे जो है पानी फिर गया। और आज वही लोग, मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि जो हमको सवाल पूछते थे ना कि चलोगे कि नहीं चलोगे, राहुल जी के को लेकर के तो उनके सारे सवाल अपने आप समाप्त हो गए हैं। और इतनी मार्मिक तस्वीरें आती हैं बच्चों के साथ, महिलाओं के साथ, बूढ़ों के साथ, और इस देश के वो लोग जो महसूस करते हैं कि उनकी उम्मीदें टूट रही हैं, चाहे वो किसान हो, नौजवान हो, महिलाएं हों, चाहे इस देश की सिविल सोसाइटी हो, रिटायर्ड जज हों, फिल्म में काम करने वाले लोग हों, पत्रकार हों, लेखक हों, साहित्यकार हों, और चाहे वो फैमिली जिनके परिवार से किसी ना किसी की शहादत हुई है। आप लोगों को मालूम होगा कि हम जिस भी स्टेट में जा रहे हैं उस स्टेट से जुड़ा हुआ जो बहुत एक कहते हैं ना कि जिस मुद्दे को लेकर के समाज में बड़ी बहस हुई हो या जिस मुद्दे ने इस समाज को बहुत ज़्यादा उद्वेलित किया हो, उस मुद्दे से संबंधित परिवार भी हमारी यात्रा में आकर के जुड़ता है। मसलन आप जानते हैं कि कर्नाटक में गौरी लंकेश जी का परिवार आया, तेलंगाना में जो है रोहित वेमुला जी का परिवार आया, और आने वाले समय में भी वो सारे लोग जिनको लगता है कि उनके साथ अन्याय हुआ है, न्याय की उस उम्मीद के लिए वो लोग इस यात्रा में शामिल हो रहे हैं। तो ये जो प्रश्न आपने पूछा कि राहुल जी का कद बड़ा होगा, मैं समझता हूँ कि एक बात कही जाती है ना कि बड़े बड़ाई ना करे बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टका मोल। ये उनका कद बड़ा होगा छोटा होगा ये प्रश्न नहीं है, उनका जो वास्तविकता है, उनकी जो रियलिटी है, उनको लेकर के जो झूठ झूठ एक झूठ का जो है वातावरण, एक आवरण जो खड़ा किया गया है, वो अपने आप जो है धाराशाही हो गया है। वो सारी चीज़ें कि सीरियस नहीं है, विदेश चले जाएंगे, छुट्टी पे चले जाएंगे, कंसिस्टेंसी नहीं है, वो सारे सवाल जो हैं वो निराधार साबित हुए।